Hello friends, welcome back to my channel Deep_Classes, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है हिंदी गद्य कथा के विकास में पाठक वर्ग की भूमिका। हमारा आज का टॉपिक स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही साथ MHD से रिलेटेड अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की playlist में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का क्वेश्चन है, हिंदी गद्य कथा के विकास में पाठक वर्ग की भूमिका पर प्रकाश डालिए। इसका उत्तर देखें। अपने आरंभ में कथा सामान्यतः सुनाने सुनने वाली रचना थी, किंतु कथा गद्य के रूप में लिखी जाने पर तो वह श्रव्य के साथ-साथ पाठक भी होने लगी और मशीनरियों द्वारा मुद्रण यंत्र लाने के बाद तो कथा श्रव्य से पाठ्य अधिक होने लगी, क्योंकि मुद्रण तकनीक के विकास के कारण पुस्तकें सस्ती और आसानी से उपलब्ध होने लगी थी। इसके साथ-साथ शिक्षा के प्रसार, हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए आई जागरूकता, अदालतों में हिंदी के प्रवेश तथा पत्र पत्रिकाओं के प्रकाशन आदि से पाठक वर्ग बढ़ने लगा तथा भारत में इस प्रकार की परिस्थितियां औपनिवेशिक शासन के बाद निर्मित हुई, क्योंकि 19वीं शताब्दी के आरंभ से लेकर आगामी सात दशकों तक हिंदी पाठक वर्ग के निर्माण की प्रक्रिया अत्यंत धीमी रही और इसके साथ-साथ उपन्यास एक विधा के रूप में भी लगातार दस्तक देता रहा। 19वीं सदी के उत्तरार्ध में अनुकूलन परिस्थितियों में सन 1870 ईस्वी में देवरानी जेठानी की कहानी के रूप में प्रकट हुआ। यद्यपि इसके लगभग 15 वर्ष पूर्व बंगला और मराठी में उपन्यास का जन्म हो चुका था, इसलिए बंगला और हिंदी में इसे उपन्यास, उर्दू में नाविल, मराठी में कादम्बरी तथा गुजराती में नवल कथा के रूप में जाना गया।
कहानी लेखन का आरंभ यद्यपि पहले बंगला में छोटे गल्प के नाम से हुआ, जो कि वास्तव में अंग्रेजी की शॉर्ट स्टोरी का ही रूपांतर था, किंतु हिंदी में कहानी का आरंभ आख्यायिका नाम से हुआ। बाद में उसके लिए कहानी नाम को स्वीकार कर लिया गया। कथा के उपन्यास या कहानी में रूपांतरण के लिए इसका लिखित गद्य कथा के रूप में होना जरूरी था, क्योंकि हिंदी क्षेत्र में मौखिक गद्य कथा का अस्तित्व तो सदियों से था, परंतु लिखित रूप में उसका प्रचलन बहुत ही कम मात्रा में था। यद्यपि ब्रज भाषा हिंदी और राजस्थानी में लिखित गद्य कथाओं की एक क्षीण सी परंपरा अवश्य विद्यमान थी, परंतु उसका संबंध भी पाठक की तुलना में श्रोता से ही अधिक था। श्रोता के पाठक बनने की प्रमुख शर्त के रूप में व्यक्ति का पठन योग्य से संपन्न होना था और इसके साथ ही मुद्रित पुस्तकों की उपलब्धता भी पाठक समूह के निर्माण साथ अनिवार्य रूप से जुड़ी हुई है। इसीलिए ये संपूर्ण सामाजिक व राजनीतिक परिस्थितियां 18वीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक भारत के हिंदी भाषी क्षेत्र में विद्यमान नहीं थी। यद्यपि अंग्रेजों के शासन के पूर्व हिंदी क्षेत्र में शिक्षा का अभाव नहीं था, परंतु इस शिक्षा के माध्यम या विषय के रूप में हिंदी का स्थान अत्यंत नगण्य था और सरकारी कामकाज की भाषा फारसी थी। अतः जीविका के लिए लोग हिंदी के स्थान पर फारसी भाषा और लिपि की शिक्षा को ही महत्व देते थे। धर्म, भावना और उसकी ज़रूरतों के कारण देवनागरी भाषा और लिपि जीवित तो थी, परंतु व्यवहारिक जीवन में उसका कोई महत्व ना था और इसकी कथाएं मनोरंजन या शिक्षा के लिए ही सुनी सुनाई जाती थी, क्योंकि सामान्य आदमी हस्तलिखित कथा पुस्तकें प्राप्त करने में सक्षम नहीं था। यद्यपि बेताल पच्चीसी, सिंहासन बत्तीसी, सबरस आदि पुस्तकें सत्रहवीं शताब्दी में लिखी जा चुकी थी, परंतु सभी लोगों तक उनकी पहुंच बहुत कम थी।
तो इसी के साथ हमारा आज का टॉपिक यही खत्म होता है, जिसमें हमने जाना हिंदी गद्य कथा के विकास में पाठक वर्ग की भूमिका के बारे में। अपने नेक्स्ट वीडियो में हम हिंदी गद्य के विकास में मुद्रण तकनीक के आगमन के बारे में जानेंगे। तब तक के लिए अगर हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.